दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel success mantra by DEEPAK RAI। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती की अब तक इतिहास की सबसे बड़ी भर्ती बासठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर। इसको लेकर काफ़ी दिनों से अपडेट और सारी चीज़ें थी, तो यहाँ पर देखिए अब सीन बिल्कुल क्लियर हो चुका है। जो आज की बड़ी अपडेट मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि कब आपका विज्ञापन जारी होगा और एग्जाम डेट सूचना सब कुछ। और इस बार एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है, साथ ही साथ एज को लेकर, है ना, एज फैक्टर को लेकर पिछले दो तीन सालों से जो भर्ती नहीं आई है तो एज को लेकर काफ़ी ट्विटर अभियान भी चल रहा है। तो फिलहाल चलिए पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आज के समाचार पत्रों में देख सकते हैं कि बड़ी खबर यहाँ पर निकल के आई है। पुलिस में पहली बार साठ हज़ार दो सौ चौवालीस सिपाहियों की होगी सीधी भर्ती। उत्तर प्रदेश पुलिस में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर भर्ती की जा रही है। यूपी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड एक सप्ताह के भीतर विज्ञप्ति जारी करने जा रहा है। यानी कि आज 19 दिसंबर है तो दिसंबर माह के लास्ट तक आपका क्या होगा, विज्ञापन जारी हो जाएगा। और बहुत ही कम समय आपको दिया जा रहा है आवेदन का। इसके पहले नॉर्मली होता क्या था कि भाई एक महीना का टाइम होता था। अब यहाँ पर देखिए क्योंकि लोकसभा के जो चुनाव है अप्रैल और मई में प्रस्तावित है, तो उसके पहले पहले ये भर्ती, ये परीक्षा आयोजन, ये सारी चीज़ें यहाँ पर होनी है। तो करीब 25 लाख अभ्यर्थियों को शामिल होने की संभावना है। बीते तीन वर्षों से सिपाहियों की भर्ती कवायद बार बार टल रही थी, तो पिछले तीन साल से सिपाहियों की भर्ती नहीं हो पा रही थी। तो इस आस में बहुत सारे छात्र ओवर एज भी हो गए, तो उनकी भी डिमांड है कि यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन दिया जाए, दो से तीन साल तक रिलेशन दिया जाए। तो विज्ञापन आने के बाद सारा सीन क्लियर होगा। लेकिन अभी जो है, जो पुरानी क्वालिफिकेशन है उसी के आधार पर ये है। लेकिन अगर आए पुलिस विभाग चाह अगर छूट देगा तो बहुत अच्छी बात है, आपकी बातों को सुना जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बोर्ड ने अभ्यर्थियों के वन टाइम रजिस्ट्रेशन सुविधा से जुड़ी कार्रवाई पूरी कर ली है। विज्ञप्ति के बाद ऑनलाइन आवेदन के लिए पंद्रह दिन का समय दिया जाएगा। पहले नॉर्मली एक महीने का समय दिया जाता है, लेकिन आप जान रहे हो कि जब चुनाव है, करीब है, तो भर्तियाँ बड़े पैमाने पर होती हैं, तो सरकार की भी ये टैक्टिक्स होती है कि भाई चलो ठीक है, है ना। तो यहाँ पर आपको है और आवेदन के परीक्षण के बाद लिखित परीक्षा की तिथि घोषित की जाएगी। ठीक है, तो पंद्रह दिन का आपका समय दिया जा रहा है, लगभग पच्चीस लाख छात्र यहाँ पर बैठेंगे। और साथ साथ इसकी परीक्षा की बात की जाती है तो परीक्षा आपका कहीं मार्च में परीक्षा इसकी आयोजित करा ली जाएगी। परीक्षा ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी इसको लेकर देखिए अभी कोई यहाँ पर नहीं, जिस प्रकार से पहले परीक्षा होती थी वहाँ पर देखिए कि ऑफलाइन परीक्षा है। और इसके संदर्भ में एक नया प्रोसेस है जो कि नॉर्मलाइजेशन, एक से अधिक पालियों में जब परीक्षा होगी तो नॉर्मलाइजेशन होगा। इसके लिए पुलिस भर्ती बोर्ड ने देखिए यहाँ पर अपना विज्ञप्ति भी जारी कर दिया है जो कि वेबसाइट पर इनके है। चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आयोग ने अपनी वेबसाइट पर ये सारी भर्तियाँ जो अट्ठारह बारह दो हज़ार तेईस को यहाँ पर जारी किया था। तो इस संदर्भ में आप देख सकते हैं अठारह बारह दो हज़ार तेईस उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के संबंध में विभिन्न सेवा नियमावलियों को इस आशय का प्रावधान किया गया है कि दो या दो से अधिक पालियों में परीक्षा आयोजित किए जाने पर उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड आवश्यकता अनुसार अभ्यर्थियों के अंकों का प्रसामान्यकरण यानी कि नॉर्मलाइजेशन का विनिश्चय कर सकता है। तो अभी तक तो ऐसा नहीं था, यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये नोटिस यहाँ पर निकल गई है।
और आप जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी भी आपके यहाँ पर करता है, ठीक है। यूपी ट्रिपल एस सी भी नॉर्मलाइजेशन करता है, तो ये ज़रूरी नहीं कि ऑनलाइन परीक्षा में ही नॉर्मलाइजेशन होता है, ऑफलाइन परीक्षा में भी नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर होता है। तो मेथड वही है नॉर्मलाइजेशन का, संख्या आपकी जिस पाली के क्वेश्चन ज़्यादा टफ होंगे ना, है ना, डिफ़िकल्ट होंगे, मॉडरेट होंगे, उस मिलाकर एक एवरेजिंग की जाती है और इसके हिसाब से नंबर घट घटते बढ़ते हैं। तो बड़ी अपडेट है, परीक्षा की तैयारियों में आप लोग लग जाइए। विज्ञापन इसी माह आपको देखने को मिलेगा और पंद्रह दिन का आपको समय मिलेगा और परीक्षा के लिए मान चलिए कि मार्च में आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी और आपको हमारे चैनल के माध्यम से भी तैयारियाँ कराई जाएंगी। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.